Good morning all of you. आज हम बात करेंगे अगले टॉपिक्स में, जैसे कि आपका ये टॉपिक्स दिया गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। हम्म, तो सगर्भता, सगर्भता के समय आर्तव चक्र, सगर्भता के समय आर्तव चक्र की सभी घटनाएँ बंद हो जाती है। क्या होती है? जब सगर्भता होती है तो उस समय क्या होता है, आर्तव चक्र की सभी घटनाएँ क्या होती है, बंद हो जाती है। तो स्त्री में तो आर्तव चक्र के रुक जाने की स्थिति को रजोनिवृत्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? रजनो रजोनिवृत्ति कहते हैं। और ये किसमें होते हैं? महिलाओं में या फिर लड़कियों में स्टार्ट होता है, ठीक है। लड़कियों में प्रथम ऋतुस्राव को रजोदर्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? रजोदर्शन कहते हैं। इसे मेनार्ची कहते हैं। क्या कहते हैं? मेनार्ची के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला अगला देख लो, ठीक है। तो शुक्राणु फैलोपियन नालिका, ठीक है, शुक्राणु फैलोपियन नालिका, फैलोपियन ट्यूब किसमें पाई जाती है? ये महिलाओं में यानी कि फीमेल में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? फीमेल में पाया जाता है फैलोपियन ट्यूब। और ये शुक्राणु जो होता है फैलोपियन ट्यूब में पहुंचकर अंडाणु का निषेचन करते हैं। क्या करते हैं? अगर आपसे पूछा जाए कि फैलोपियन ट्यूब में कहाँ पे निषेचन होता है तो आप बताओगे फैलोपियन ट्यूब में ही निषेचन होता है। किसका? ओवा का, मतलब जो अंडाणु होते हैं शुक्राणुओं से फॉर्मेशन हो, मतलब शुक्राणुओं और अंडाणुओं का क्या होता है, संयुग्मन, मतलब फर्टिलाइजेशन होता है, जिससे क्या होता है, निषेचन क्रिया संपन्न होती है। निषेचन के फलस्वरूप क्या बन जाता है, जाइगोट बनता है, यानी कि युग्मनज का फॉर्मेशन होता है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। युग्मनज में फैलोपियन नलिका में ही विदलन प्रारंभ हो जाता है। क्या होता है? जो युग्मनज में फैलोपियन नलिका में ही क्या होता है, क्लीवेज स्टार्ट हो जाता है। और क्लीवेज के मतलब फलस्वरूप युग्मनज से दो चार आठ सोलह यानी कोरक खंड या जिसे बोलते हैं ब्लास्टोमर्स, क्या बोलते हैं, ब्लास्टोमर्स बनते हैं। और ये आठ से लेकर सोलह कोरक खंड वाले ठोस गेंद जैसे भ्रूण को तूतक के आकार के क्या होते हैं, बनाते हैं। क्या होते हैं? तूतक के आकार के बनाते हैं। और जिसे हम बोलते हैं तूतक को मरूला, क्या बोलते हैं, मरूला कहते हैं। और मरूला की कोशिका निरंतर क्या होती है, विभाजित होकर क्या बनाती है, ब्लास्टोसिस्ट का निर्माण करती है, ठीक है। किसका? ब्लास्टोसिस्ट का निर्माण करती है। चलिए अगला देख लेते हैं निषेचन। क्या होता है निषेचन? निषेचन एक सप्ताह के पश्चात होता है, मतलब एक सप, एक सप्ताह पश्चात कोरक पुष्टिया मतलब कोरक पुटी जिस गर्भाशय के अंतःस्तर जिसे बोलते हैं एंडोमेट्रियम में अंतःस्थापित हो जाती है, इसे अंतर्रोपण कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतर्रोपण या इम्प्ला इम्प्लांटेशन। क्या बोलते हैं? इम्प्लांटेशन के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला अगला अंतर्रोपण। अंतर्रोपण के पश्चात सगर्भता स्थापित होती है। क्या होती है? अंतर्रोपण के पश्चात सगर्भता स्थापित होती है। और इसकी पुटिका जो होती है कोरक पुटिका, जिसे ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं, को ट्रोफोब्लास्ट ट्रोफोब्लास्ट से या फिर पोषक कोरका कोरक सेल्स पर उंगली समान क्या होती है, संरचनाएँ बनती है, जिन्हें हम बोलते हैं कोरियोनिक विलाई। क्या बोलते हैं? जरायुज अंकुरक अंकुरक या फिर कोरियोनिक विलाई के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसी तरह क्या है, गर्भाशय ऊतक तथा जरायु अंकुर अंकुरक जिसे कोरियोनिक विलाई एक दूसरे के साथ मिलकर क्या बनाते हैं, प्लासेंटा बनाते हैं। क्या बनाते हैं? प्लासेंटा। प्लासेंटा का फॉर्मेशन किससे होता है? गर्भाशय के ऊतक तथा जरायु मतलब कोरियोनिक विलाई एक दूसरे के साथ मिलकर प्लासेंटा बनाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अपरा भ्रूण को ऑक्सीजन देता है तथा पोषण की आपूर्ति करता है तथा भ्रूण के उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालने का कार्य करता है। तो मतलब अपरा का काम क्या है? ऑक्सीजन देना और भ्रूण को पोषण की आपूर्ति मतलब करता है तथा भ्रूण उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालने का कार्य करता है। तो चलिए इस तरह से आगे क्लियर देख लेते हैं। प्रसव के समय अंडाशय तथा अपरा से रिलैक्सिन हार्मोन्स, क्या होता है? रिलैक्सिन जब प्रसव के समय क्या निकलता है तथा प्राशय अपरा से रिलैक्सिन हार्मोन स्रावित होता है जो प्रसव को सरलता बनाता है, क्या सुगम बनाता है, जो प्रसव को सरल या सरलतम बनाता है। और स, मतलब कि सगर्भता काल नौ माह का तथा प्रमुखता प्रोजेस्ट्रॉन के नियंत्रण में होता है, मतलब नौ माह का होता है और ये प्रोजेस्ट्रॉन के नियंत्रण में होता है। और इसके अलावा ऑक्सीटोसिन प्रसव हार्मोन, मतलब जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स होता है जब वो प्रसव के मतलब प्रसव हार्मोन कहलाता है और प्रसव के जटिल तंत्रिका या अंतःस्रावी क्रियाविधि से ही प्रेरित होता है। तो ये इस तरह से क्या होता है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स निकलता है और जटिल तंत्रिका अंतःस्रावी क्रियाविधि से प्रेरित होता है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला इसमें सगर्भता के अंत में दुग्ध स्रवण यानी लैक्टेशन होने लगता है। जैसे इसे क्या होता है, सगर्भता के जब लास्ट होता है तो उसमें लैक्टेशन प्रारंभ हो जाता है और यह प्रोलैक्टिन तथा ऑक्सीटोसिन हार्मोन के प्रभाव से होता है। किससे? प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन हार्मोन के स्राव से ही क्या है, दुग्ध का स्रवण होने लगता है। ठीक है, महिलाओं में यानी कि जो महिला होती है उनमें ऐसा होने लगता है। ठीक है, तो प्रथम स्तन कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम स्तन ग्रंथियों द्वारा नवजात शिशु हेतु उत्पन्न अत्यधिक पोषक आहार इसे गाढ़े हल्के पीले द्रव में अनेक प्रकार के प्रतिरक्षी तत्व होते हैं जो नवजात शिशु को प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न करने के लिए अति आवश्यक होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं? अति आवश्यक होते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला टॉपिक्स में। ठीक है, अगला टॉपिक्स आपका क्या है? डिफरेंस है। ठीक है, मतलब कि अंडाणु जनन तथा शुक्राणु जनन में अंतर क्या होता है। अंडाणु जनन तथा शुक्राणु जनन में क्या अंतर है? तो अंडाणु जनन तथा शुक्राणु जनन में डिफरेंस क्या होता है? तो अंडाणु जनन और शुक्राणु जनन क्या होता है? ठीक है, तो चलिए इसमें हम बात कर लेते हैं। ठीक है, तो देखते हैं अंडाणु जनन और शुक्राणु जनन में डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो यह प्रक्रिया अंडाशय में प्रारंभ होती है। मतलब जो अंडाणु जनन क्रिया कहाँ पे होती है? मतलब कि अंडाशय में होती है और लेकिन निषेचन के समय पूर्ण होती है। यह मतलब निषेचन के ही समय क्या होती है? पूर्ण होती है। यह प्रक्रिया टेस्टिस की शुक्र जनन मतलब कि स्पर्मेटोजेनेसिस में नलिका में होती है। क्या होती है? शुक्राणु जनन की नलिका में होती है यह क्रिया। और ये देखो इसकी वृद्धि, दूसरा पॉइंट देखिए, इसकी वृद्धि प्र <coughs> इसकी वृद्धि प्रवस्था बहुत लंबी अवधि तक बनी रहती है और इसकी वृद्धि प्रवस्था छोटी होती है। ठीक है, मतलब इस तरह से, इस तरह से होती है। और थर्ड पॉइंट देखिए, इसकी प्राथमिक अंडाणु कोशिका से एक अंडाणु तथा दो या तीन ध्रुवीय कोशिकाएँ बनती है। क्या बनती है? एक प्राथमिक अंडाणु कोशिका से एक अंडाणु तथा दो या तीन ध्रुवीय कोशिकाएँ भी बनती है। जबकि इसमें क्या होता है, एक प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से मतलब स्पर्म सेल्स से, प्राइमरी स्पर्म सेल्स से फोर हैप्लॉइड, फोर हैप्लॉइड यानी चार अगुणित स्पर्मेटिड्स बनते हैं। कितने? चार अगुणित स्पर्मेटिड्स बनते हैं और ये ध्रुवीय कार्य नहीं बनाते। क्या है ये? ध्रुवीय कार्य नहीं बनाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट चौथा पॉइंट देख लीजिए। इसका चौथा पॉइंट है, दूसरा अर्धसूत्री विभाजन द्वितीयक अंडाणु कोशिका में शुक्राणु के प्रवेश के पश्चात पूर्ण होता है। मतलब शुक्राणु के पश्चात, मतलब शुक्राणु के पश्चात ही क्या होता है, प्रवेश के पश्चात पूर्ण हो जाता है। शुक्राणु के प्रवेश के बाद ही क्या होती है, ये क्रिया पूर्ण हो जाती है। स्पर्मेटिड्स निर्माण से पूर्व दोनों अर्धसूत्री विभाजन पूर्ण हो जाते हैं। मतलब स्पर्मेटिड्स निर्माण में ये क्या होते हैं, इसके पूर्व दोनों अर्धसूत्री विभाजन क्या होते हैं, पूर्ण हो जाते हैं। अंडाणु अचल होते हैं। क्या होते हैं, अंडाणु अचल होते हैं और स्थिर पर स्थिर रहते हैं, इनको कहीं आने जाने की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। अंडाणु में कायांतरण नहीं होता। क्या होता है, अंडाणुओं में कायांतरण नहीं होता है, लेकिन स्पर्मेटिड्स शुक्र शुक्र कायांतरण द्वारा क्या होते हैं, चलते हैं और शुक्राणु बनते हैं। क्या होते हैं, चल शुक्राणु बनते हैं, मतलब इनमें चलन क्रिया होती है, ठीक है, जबकि शुक्र अंडाणुओं में चलन क्रिया नहीं होती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला टॉपिक्स में, ठीक है। जैसे इधर देखिए, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट की। तो शुक्र जनन तथा अंडाणु जनन में क्या समानताएं हैं, मतलब कि सिमिलरिटीज क्या है, ठीक है। Very most important similarities spermatogenesis and oogenesis में क्या सिमिलरिटीज है, ठीक है, मतलब दोनों में क्या समानता है। दोनों क्रियाएं जनदों की जनन एपिथेलियम कोशिकाओं में विभाजन के फलस्वरूप होती है। मतलब कौन सी सेल, एपिथेलियम कोशिकाओं में, मतलब जो दोनों क्रिया जनदों की क्या है, एपिथेलियम कोशिकाओं के विभाजन के फलस्वरूप क्या होती है, क्रिया होती है। और इसमें दूसरा पॉइंट है, दोनों क्रियाएँ तीन प्रवस्थाओं में पूर्ण होती है। क्या है, दोनों क्रियाएँ तीन प्रवस्था में पूर्ण होती है, जबकि गुणन प्रवस्था, वृद्धि प्रवस्था तथा परिपक्वन प्रवस्था, मतलब इस तरह से होती है। तो चलिए देख लेते हैं अगला। तो इसमें देखो तीसरा पॉइंट, गुणन प्रवस्था में समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जनन कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है। क्या होती है, जनन कोशिका की संख्या में क्या होती है, वृद्धि होती है गुणन की प्रवस्था में, ठीक है। अब इसी तरह क्या है, शुक्र जनन तथा अंडाणु जनन की परिपक्वन प्रवस्था में अर्धसूत्री विभाजन प्रथम एवं द्वितीय होता है, मतलब अर्धसूत्री विभाजन प्रथम और द्वितीय होता है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला। प्रथम अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप युग्मक कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या क्या हो जाती है, आधी हो जाती है या फिर अगुणित हो जाती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्लीवेज और माइटोसिस में क्या अंतर है, difference between cleavage and mitosis, ठीक है। तो चलिए इसमें देख लेते हैं क्लीवेज क्या होता है, माइटोसिस में क्या अंतर है, ठीक है। तो पहले अंतर देख लेते हैं, यह जाइगोट में होता है, मतलब यह क्रिया किस में होती है, जाइगोट में होती है, या सोमैटिक सेल्स में होता है। यह क्या किस में होता है, यह सोमैटिक सेल्स में होता है या जाइगोट सेल्स में होता है, ठीक है।
दूसरा देख लीजिए, दूसरे पॉइंट में इसमें अंतरावस्था छोटी रहती है, इसमें अंतरावस्था लंबी हो जाती है। क्या होती है? इसमें अंतरावस्था लंबी हो जाती है। तीसरे पॉइंट में देखो, अंतरावस्था में केवल डीएनए का संश्लेषण होता है। अंतरावस्था में किसका डीएनए संश्लेषण होता है? डीएनए का। और अंतरावस्था में डीएनए तथा कोशा द्रव्य दोनों का संश्लेषण होता है। इसमें कोशा द्रव्य और डीएनए दोनों का संश्लेषण होता है। ठीक है, अब अगला देख लीजिए, अगले इसमें क्या होता है? अंतरावस्था में कोशिका में वृद्धि नहीं होती है। मतलब कि जो अंतरावस्था में कोशिका में वृद्धि नहीं होती है, जबकि अंतरावस्था में कोशिका वृद्धि इसमें होती है। पांचवें पॉइंट में देख लो, कोरक खंडों की संख्या वृद्धि के साथ साथ कोशिकाओं का आकार छोटा होता जाता है। क्या है? आकार जो होता है कोशिकाओं का आकार छोटा होता जाता है क्लीवेज में। और इसमें संतति कोशिकाओं का डटर सेल्स का आकार मदर सेल्स के समान बना रहता है। मतलब कि जो डटर सेल्स होती है वो मदर सेल्स के समान बना रहता है। ठीक है, इसमें देख लेते हैं सिक्स पॉइंट। ठीक है, तो भ्रूण के आकार में वृद्धि नहीं होती है, भ्रूण के आकार में वृद्धि नहीं होती है इस अवस्था में। यह युग्मनज के आकार को ही बना रहता है। क्या यह युग्मनज के आकार का ही बना रहता है। इसमें कोशिका की संख्या में वृद्धि के साथ साथ ही आकार में वृद्धि होती है। तो thank you class, next class में बात करेंगे। ठीक है।